Hey guys, hello, welcome to my channel Spellboundartbysmritee and this is Smriti. Well, जैसे आप लोग देख रहे होंगे मेरे सामने कुछ पेपर स्टिक्स पड़े हैं, एक कार्टन का टुकड़ा पड़ा हुआ है और सिजर है। तो आज हम बनाने वाले हैं पेपर स्टिक की मदद से एक नया DIY। तो आप लोग हो जाइए रेडी और देखिए कि पेपर स्टिक्स क्या-क्या बना सकता है। Without wasting your time, we'll start the video right now. So stay tuned with me. मैंने यहाँ पे लिया है एक कार्टन का टुकड़ा और आप अपने अकॉर्डिंग इसमें एक सर्कल ड्रॉ कर लीजिए जितने बड़े आपको बनाने वाली हूँ मैं पेन स्टैंड और ब्रश स्टैंड और comb, whatever you want to keep it inside. तो मैंने क्या किया है, मेरे पास एक बाउल था, मैंने उसकी मदद से इतने बड़े बाउल से मैंने एक राउंड बना लिया है। अब इसको हम करेंगे कट। तो इसको मैं काट लेती हूँ सिजर से। इसको मैंने राउंड शेप में काट लिया है। अब हम इसी सर्कल के मेजरमेंट से लेंगे एक चार्ट पेपर और आपको लेंथ जितना भी रखना हो उस लेंथ का रखो और आप इसको राउंड फोल्ड करके इसी सर्कल के माप का डायमीटर का बना लेंगे। इस तरह से आप इसको राउंड शेप में बना लेंगे एक डब्बे जैसे, ताकि हम इसको इसके ऊपर पेपर स्टिक रखें तो उसको सपोर्ट मिल सके। और लास्ट में ये यहाँ से अटैच करेंगे हम। तो चलिए पेपर स्टिक मैं एक बार आपको फिर से बता देती हूँ कैसे बनाना है। हम कोई भी पुराना पेपर लेंगे और हम इसको इतने छोटे ऐसे पेपर के टुकड़े को लेंगे और फिर इसको हम कॉर्नर से रोल करना स्टार्ट करेंगे। इस तरह से आप इसको रोल करेंगे स्लोली और थोड़ा टाइटली। इसके लास्ट पार्ट में हम थोड़ा सा गम लगाएंगे और इसको कोई भी ब्रश की मदद से आप गम लगा लीजिए और इसको हम इस तरह से स्टिक कर देंगे और ये हमारा पेपर स्टिक इस तरह से रेडी हो जाएगा। इस तरह से आपको बहुत सारे पेपर स्टिक बनाने हैं और उसके बाद हम इसको आगे प्रोसेस करेंगे। तो इस तरह से आपको बहुत सारे पेपर स्टिक बना लेने हैं और फिर हमने जो ये चार्ट पेपर को फोल्ड करके रखा है इस पे हम स्टिक करेंगे इसको। तो चलिए स्टिक करते हैं।
इस तरह से हम पेपर स्टिक को इस पर ग्लू की मदद से चिपका देंगे। इस पूरे सर्कल में हम अच्छे से पेपर स्टिक को चिपकाएंगे। इस तरह से सारे पेपर स्टिक को मैंने इस पे चिपका दिया है और मैंने वो जो सर्कल कट करके रखा था कार्टन का वो बैक साइड में चिपका दिया है। ऊपर के पार्ट को स्मूथ करने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा क्ले का यूज़ किया है जिससे इसका लुक थोड़ा अच्छा हो जाए। और अब हम करेंगे इसको पेंट। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी कलर आपको पसंद हो उससे पेंट कर लीजिए। और डेकोरेशन तो आपके पास जो भी यूज़फुल मटेरियल है, चाहे रिबन हो, चाहे मिरर हो, चाहे पर्ल हो, आप कुछ भी लगा कर इसको डेकोरेट कर सकते हैं। तो पहले अब हम इसको करते हैं पेंट। मैं ले रही हूँ यहाँ पर फ्लैश का मेटलिक ब्लैक कलर और इससे मैं करने वाली हूँ पेंट। इस तरह से मैंने इसको ब्लैक से पूरा पेंट कर लिया है और मैं इस पार्ट में थोड़ा सा एनहांस करने के लिए स्पॉन्ज की मदद से थोड़ा सा येलो पेंट यूज़ करूँगी हल्के से। इस तरह से मैं इसको पेंट करूँगी। और उसके बाद हम आपके पास जो भी डेकोरेशन का सामान हो, चाहे पर्ल्स हो, चाहे मिरर हो या रिबन हो या कुछ फ्लावर आप बना के लगाना चाहते हो क्ले से, तो वो भी कर सकते हो। तो उसको हम डेकोरेट करेंगे और हमारा पेन स्टैंड रेडी हो जाएगा। तो चलिए इसको कंप्लीट करें। इस तरह से मैंने पर्ल्स और स्टोन लगाकर इसमें स्टिक करके मैंने तैयार कर लिया है अपना पेन होल्डर बोलो या ब्रश होल्डर बोलो, या आप इसमें कोम भी रख सकते हो, जो भी आप रखना चाहो। मैं तो उसमें अपने सारे ब्रशेस डालूंगी, सिजर भी रख दूंगी। और ये देखो हमारा खूबसूरत सा ये बनकर तैयार हो गया। So I think you guys will like this video. So please do like, subscribe and share also, and give me lots of comments. And thanks for watching. See you again with some new ideas. Till then, take care. Tata, bye bye. Have a good day.